दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको एक Fitting pant की cutting करना बताएंगे। दोस्तों 1 मीटर कपड़े में pant की cutting करेंगे। तो दोस्तों कुछ ज़रूरी टिप्स भी बताएंगे। इससे पहले दोस्तों इसका मेजरमेंट देख लीजिए, फिर वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आप अच्छे से समझ सकें। दोस्तों 36.5 इंच लेंथ है और दोस्तों 32 इंच कमर है और 34 इंच हिप है। दोस्तों 24 इंच थाई है और 12.5 मोरी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों कपड़े को आपको इस तरीके से बिछाना है, अंदर की साइड सीधी और जो ऊपर की साइड है वो उल्टी साइड होनी चाहिए और किनार से किनार को मिला लेना है और इस तरीके से कपड़े को बिछा लेना है। और दोस्तों एल स्केल की मदद से आपको ये किनार को मिलाते हुए और इस तरीके से आपको सबसे पहला एक निशान सीधा कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों अपने pant की लेंथ है 36.5 इंच। तो दोस्तों आपको इंची टेप को 1 इंच ऊपर इस तरीके से निकाल देना है। इसके बाद में 36.5 पे आपको निशान लगा लेना है इस तरीके से। आप बॉटम फोल्ड के लिए 3 इंच या 2.5 इंच मार्जिन ले सकते हैं नीचे। तो दोस्तों मैंने 2.5 इंच पे निशान लगा लिया। अब दोस्तों हिप है इसकी 34 इंच, जो इसका आसन है वो अपने हिप के चौथे हिस्से पे रखेंगे। 8.5 इंच इसका आसन आएगा। ठीक है दोस्तों, 8.5 पे अपने इस तरीके से निशान लगा लेंगे। तो अब दोस्तों इस मार्के को भी सीधा कर लेना है। दोस्तों नॉर्मल साइज में pant होती है उनमें अपने हिप के चौथे हिस्से पे आसन रखते हैं, लटक रखते हैं इस तरीके से। अब दोस्तों इसकी जो थाई है, पट है, वो इसमें 24 इंच है। तो दोस्तों 24 की बजाय अपने 2 सूत कम करते हुए 23.5 इंच सामने में रख लेंगे। पहले दोस्तों 23.5 का यानी कि 11.75 इंच पे निशान लगाया और 1.5 इंच पीछे करते हुए एक और निशान लगा लिया। ठीक है दोस्तों, अब इसको नापना है। ये 10.25 इंच बचा तो 10.25 इंच यहाँ पे रखना है इस तरीके से। और दोस्तों 0.75 इंच यहाँ से पीछे करते हुए एक निशान लगा लेना है। अब दोस्तों इसकी 32 इंच कमर है, 8 चौका 32, 8 पे आया और 1 इंच मार्जिन के लिए। ठीक है दोस्तों, 9 इंच पे अपने ये निशान आ जाएगा। और दोस्तों सामने को डाउन करेंगे अपने यहाँ पे 0.75 इंच, तो 0.75 इंच का निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों इनको भी सीधा कर लेना है इस तरीके से, इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, अब आपको इसको इस तरीके से मिला लेना है और इसको इस तरीके राउंड कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों फ्लाई हो जाएगी अपनी। अब इस साइड की दोस्तों शेप आपको इस तरीके से करनी है। इसमें क्रॉस पॉकेट रहेंगी तो क्रॉस पॉकेट का अपने मार्क लगा लेंगे 2.25 इंच और दोस्तों 7.5 इंच इस तरीके से।
और सामने को डाउनिंग के लिए इस तरीके से ये निशान अपने लगा लेना है। अब दोस्तों इसकी जो मोरी है वो कितनी रखनी है, अब यहाँ तक आपको इसको इस तरीके से नाप लेना और इसका सेंटर बना लेना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ये आ गया निशान। अब दोस्तों इसको यहाँ पे नापना है, ये 6.75 इंच आया तो 6.75 इंच यहाँ पे रखना है इस तरीके से। अब दोस्तों इसकी मोरी है जो 12.5 इंच, तो दोस्तों 3 इंच एक सूत इधर आया, 3 इंच एक सूत इधर आएगा, तो ये 12.5 हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब इसको थोड़ी दूर तक इस तरीके से सीधा खींचेंगे इस तरीके से, और इसके बाद में शेप पट्टी को रखते हुए मार्किंग कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों हल्की सी चोंच बन रही है तो इसको इस तरीके रखना है शेप पट्टी को और सीधा कर देना है, और इस साइड में इस तरीके से रखना है। इस तरीके से दोस्तों ये मार्का पूरा कर लेना है। अब इसका मेजरमेंट लिख देंगे, 32 इंच कमर है तो 32 इंच कमर, और यहाँ पे 12.5 तो 12.5 लिख देंगे। अब दोस्तों इसकी cutting कर लें। अब दोस्तों सामना cutting हो चुका है, अब बैक की cutting करेंगे तो इसको इस तरीके से फोल्ड करके बिछा लेंगे। ठीक है दोस्तों, और अब दोस्तों आपको सामने को इसके ऊपर रखना है इस तरीके से। दोस्तों सामने को इसके ऊपर रख लेना है और अब ये मार्कों को सीधा कर लेना है। अब दोस्तों जो बैक होगी इसी हिसाब से कटेंगे तो ये यहाँ से pant फूलेगी, प्रेस में सही नहीं बैठेगी। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, जितना कि ये अंदर गया है इतना इस साइड को बाहर निकाल लेना है, इस तरीके से सीधा कर लेना है इस तरीके। अगर दोस्तों बैक को भी इसी तरीके से काटोगे तो यहाँ से ये pant फूलेगी। अगर आप नहीं चाहते कि यहाँ से pant फूले तो आप इस तरीके से शेप पट्टी को रख के ये मार्का कर लें।
और इसको अब यहाँ पे सीधा कर लें ताकि ये जुड़ेगी तो यहाँ पे ही। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से इस मार्के को लगा लें। इसके बाद में दोस्तों अपने थाई का मेजरमेंट है 24 इंच, यहाँ पे आधा इंच पीछे रोकना है और इस साइड में भी आधा इंच पीछे रोकना है। और अब 24 इंच है तो 24.5 पे अपने निशान लगा लेंगे, यानी कि ये 24 इंच तैयार हो जाए। ठीक है दोस्तों, अब नीचे आपको यहाँ पे 1.5 इंच का मार्क लगाना है सिंपल सा। अब दोस्तों बैक को यहाँ से 1.5 इंच उठाना है तो 1.5 इंच उठाने का एक निशान इस तरीके लगा लें और इसको अब इस तरीके से शेप पट्टी को रखते हुए सीधा कर लें। अब दोस्तों इसका आधा इंच मार्जिन का छोड़ा, कमर के चौथे हिस्से का निशान लगाना है। अब कमर का चौथा हिस्सा 8 इंच 32 कमर का, और दोस्तों 1 इंच की बैक में टीक प्लेट यानी कि, और सीट को जोड़ने के लिए 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। ठीक है दोस्तों, अब इसकी हिप है 34 इंच, तो दोस्तों यहाँ से आधा इंच पीछे रोकना है और आधा इंच यहाँ पे भी पहले रोक लेना है, और 17 दूना 34, और दोस्तों 1 इंच की यहाँ पे लूजिंग, ताकि हिप से pant लूज हो, देखने में अच्छी लगे इस तरीके से। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इसको मिलाते हुए इस तरीके से एक निशान लगा लेना और दूसरा निशान इसको इस तरीके से। अब दोस्तों ये cutting इस निशान पे होगी तो इसको इस तरीके से राउंड कर लेना है, और दोस्तों ये सिलाई वाला होगा तो इस निशान से आधे से पौना इंच नीचे राउंड कर लेना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, अब आपको सिंपली शेप पट्टी को रखना है और इसको इस तरीके से मिला के cutting कर लेना है। ठीक है दोस्तों, ये निशान इस तरीके से लग गए और इसको हल्का सा यहाँ पे क्रॉस कर लें। और दोस्तों एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए आप इस तरीके से निशान एक और लगा लें। ठीक है दोस्तों, अब इसकी जल्दी से cutting करके आपको दिखा देते हैं। दोस्तों cutting पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब आप ज़रूर से बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और घंटी वाला बटन दबा लें, जिससे कि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। तो जो जल्दी मिलेगा दोस्तों नए वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंच पाए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए।